आकाशवाणी भोपाल के साप्ताहिक कार्यक्रम आजकल में आपका स्वागत है। मैं हूँ राशिद अहमद खान। आज का विषय है अमृतकाल में मेरी माटी मेरा देश से महकेगी वाटिका। आलेख वरिष्ठ पत्रकार सतीश एलिया का है। सदियों तक अलग अलग आक्रांताओं और उपनिवेशवाद की सत्ता की गुलामी की जंजीरों में जकड़े हुए भारत ने अब से पिछहत्तर वर्ष पहले स्वतंत्रता हासिल की थी। सर्वोच्च बलिदान की अनवरत श्रृंखला ने हमें पूरी दुनिया में एक उत्कृष्ट विरासत वाले राष्ट्र के रूप में पुनर्स्थापित होने के संकल्प के साथ स्वतंत्रता प्रदान की थी। इस साल हम आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। अमृतकाल में इस देश में और देश की राजधानी दिल्ली में बहुत कुछ बदल चुका है। देश में अब स्वतंत्रता आंदोलन के वक्त रहे लोगों की चौथी पीढ़ी की ही आबादी सत्तर करोड़ हो चुकी है, जिन्हें आधुनिक प्रगति के सोपान तय करने के साथ ही आज़ादी के लिए हुए आंदोलनों और बीते साढ़े सात दशकों के दौरान आज़ादी को बनाए रखने की यात्रा की जानकारी देना आवश्यक है। बीते नौ सालों के दौरान हमने गुलामी और उपनिवेशवाद के कई बड़े प्रतीक चिन्हों को विदा कर हमने स्वतंत्रता की महक और देश की संप्रभुता के कई नए प्रतिमान खड़े किए हैं। हमारा नया संसद भवन, राष्ट्रीय युद्ध स्मारक, कर्तव्य पथ और अब अमृत वाटिका ऐसा ही देश प्रेम का नया तीर्थ स्थल बनने जा रहा है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने अब तक के अपने नौ वर्ष के कार्यकाल में जन जन को जोड़ने और बदलाव के कई अभियानों का ऐलान किया, जिनकी सफल सिद्धि ने देश को नई ऊर्जा से भर दिया है। उन्होंने देश के अपने अत्यंत लोकप्रिय और प्रेरक कार्यक्रम मन की बात की ताज़ा एक सौ नौवीं कड़ी में मेरी माटी मेरा देश का आह्वान देशवासियों से किया है। यह अभियान अंग्रेजों भारत छोड़ो आंदोलन दिवस यानी 9 अगस्त से आरंभ होकर 31 अगस्त तक चलेगा। इसका सूत्र वाक्य होगा, मिट्टी को नमन, वीरों का वंदन। विकासखंड स्तर से राष्ट्रीय स्तर तक आयोजन किए जा रहे हैं। इसमें उन वीरों को श्रद्धांजलि अर्पित करना शामिल है जिन्होंने देश के लिए अपने जीवन का बलिदान किया। शहीदों की प्रतिमाएँ और उनके शौर्य के शिलालेख लगाना, घर घर तिरंगा फहराना, शहीदों के गाँव की मिट्टी को कलश में लेना और पंच प्रण का संकल्प लेना इस अभियान की जन भागीदारी से किए जाने वाले कार्य हैं। मेरी माटी मेरा देश अभियान देश भर से 7,500 कलशों में आने वाली मिट्टी और पौधों को मिलाकर नईदिल्ली में राष्ट्रीय युद्ध स्मारक के पास अमृत वाटिका बनेगी। इस अभियान में जुड़ने वालों को अपनी सेल्फी अपलोड करने का मौका भी दिया गया है। इससे देश की युवा पीढ़ी को इस अभियान से जोड़ने में मदद मिलेगी।
दुनिया की सर्वाधिक तेजी से बढ़ रही अर्थव्यवस्था बन चुके भारत के सामने अगले 25 वर्षों की प्रगति के लक्ष्य भी प्रधानमंत्री NARENDRAMODI देश और दुनिया के सामने रख चुके हैं। ये लक्ष्य तो हमें हासिल करने ही हैं, लेकिन साथ ही देश की स्वतंत्रता, देश की शानदार अतीत पर गर्व का भाव, आजादी के आंदोलन में प्राण न्यौछावर करने वाले स्वतंत्र वीरों की गाथाएँ भी नई पीढ़ी को बतानी है। आजादी हासिल होने के बाद अब तक के साढ़े सात दशकों के दौरान हमारे देश के खिलाफ हुए युद्धों और देश के खिलाफ लगातार होती रही साजिशों को नाकाम करने में अपने प्राण न्यौछावर करने वाले शहीद जवानों की शौर्य गाथाएँ भी सुनानी है। हमारे देश की आबादी में बहुत बड़ा प्रतिशत तरुणाई का है। 19 वर्ष तक जिनकी आयु है, ऐसी आबादी करीब 70 करोड़ है। भारत इस समय दुनिया में सर्वाधिक युवा आबादी वाला देश है। ये ताकत देश को हर लिहाज से एक शक्तिशाली और संपन्न विकसित राष्ट्र बनाने के लिए उपयुक्त है। लेकिन इस आबादी में देश प्रेम और उसकी संप्रभुता के प्रति जागरूकता का जोश और जज्बा पैदा करना भी आवश्यक है। मेरी माटी मेरा देश अभियान पूरे देश को राष्ट्रभक्ति से ओतप्रोत करने और युवा पीढ़ी को नई ऊर्जा से भर देने का अभियान बनेगा। अब तक प्रधानमंत्री ने स्वच्छता, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ समेत कई बड़े अभियानों से देश के जन जन से जोड़कर मिसाल कायम की है। इनमें लोगों की भागीदारी के प्रोत्साहन के लिए भी कई आयाम जोड़े गए। उम्मीद की जानी चाहिए कि देश प्रेम की उत्कृष्ट भावना से अनुप्राणित इस अभियान को भरपूर जनभागीदारी मिलेगी।